हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल अब पढ़ेगा इंडिया में। आज हम लोग इस वीडियो में देखेंगे, जैसा कि आप लोगों ने थंबनेल पे देखा होगा, जो हम लोग हर मंथ speedy current affair के जो MCQs करते हैं, आज हम लोग इस बुक में देखेंगे। जो यह बुक है वो November 2022 से लेकर 1 October 2023 तक की अपडेटेड बुक है, जिस बुक के लास्ट में 800 MCQs दिए जाते हैं। इसमें होता क्या है कि हर महीने 100 MCQ जो है वो नए ऐड किए जाते हैं और पीछे से 100 MCQ जो है वो हटा लिए जाते हैं। तो जो हर मंथ 100 MCQs नए ऐड किए जाते हैं वही हम लोग हर मंथ जो है वो एक्सप्लेन करते हैं। तो चलिए आज हम लोग इसी बुक जो कि October 2023 तक अपडेटेड बुक है, उस बुक के लास्ट में जो MCQs दिए हुए हैं वो सारे MCQs को हम लोग एक एक कर कर देखेंगे। इसका अगर आप लोगों को Pdf चाहिए तो Pdf के लिए वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं या फिर टेलीग्राम में जाकर सर्च कर सकते हैं अब पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहाँ इसका Pdf जो है वो प्रोवाइड करवा दिया गया है। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो यह कह रहा है कि हाल ही में इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 जो है वो किसने जीता है? तो एक इटालियन राइडर हैं जिनका नाम है मार्को बेचेन बेजेंजी, उनके द्वारा इंडियन ग्रैंड प्रिक्स 2023 जीता गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि एशियन गेम्स में अर्धशतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी कौन बन गई हैं? तो एशियन गेम्स में अर्धशतक लगाने वाली पहली महिला खिलाड़ी जो है वो बन गई हैं शेफाली वर्मा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Shefali Verma, जो कि आप लोगों को याद होगा कि उनतीस उनचालीस गेंदों पे सड़सठ रन बनाई थी, किसके खिलाफ? मलेशिया के खिलाफ। भारत की पहली green hydrogen fuel cell bus को किस राज्य या यूनियन टेरिटरीज में लॉन्च किया गया है? तो भारत की जो पहली ग्रीन हाइड्रोजन फ्यूल सेल है उसको दिल्ली में लॉन्च किया गया है और किनके द्वारा? जो हमारे पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस मंत्री हैं जिनका नाम है हरदीप सिंह पुरी, उन्होंने हरी झंडी दिखाकर इसको लॉन्च किया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि दिल्ली। एशियन गेम्स 2023 में भारत ने पहला स्वर्ण पदक जो है वो किस खेल में जीता है? तो 10 मीटर एयर राइफल टीम ने निशानेबाजी में जीता है पहला स्वर्ण पदक। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि निशानेबाजी में। आगे है कि बोरलॉग फील्ड अवार्ड 2023 के लिए किसे चुना गया है? तो बोरलॉग फील्ड अवार्ड 2030, आप लोग नॉर्मन बोरलॉग का नाम सुने होंगे, तो वही है बोरलॉग फील्ड अवार्ड 2023 के लिए किनको चुना गया है? एक अंतर्राष्ट्रीय चावल अनुसंधान संस्थान की एक शीर्ष वैज्ञानिक हैं जिनका नाम है स्वाति नायक, उन्हीं को इस अवार्ड के लिए चुना गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि स्वाति नायक। 18 सितंबर 2023 को संचालित ऑपरेशन सजग का संबंध किससे है? तो ऑपरेशन सजग का संबंध जो है वो यह अभ्यास जो है वो तटीय सुरक्षा उपायों की पुष्टि करता है और समुद्र में जाने वाले मछुआरों को शिक्षित करता है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भारतीय तटरक्षक बल।
किस राज्य में स्थित वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व भारत का चौवनवा टाइगर रिजर्व बन गया है? तो भारत का चौवनवा टाइगर रिजर्व कौन बना है? वीरांगना दुर्गावती टाइगर रिजर्व। और यह कहाँ स्थित है? यह जो है वो मध्य प्रदेश में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि मध्य प्रदेश। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर एट कि क्रिकेट के तीनों format T twenty, one day और टेस्ट में नंबर वन टीम कौन बन गया है? तो यह बना है हमारा प्यारा देश भारत। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि भारत। नेक्स्ट है कि आदिगुरु शंकराचार्य की 108 फीट की स्टैचू ऑफ वननेस का अनावरण जो है वो किस राज्य में किया गया है? तो यह किस राज्य में किया गया है? मध्य प्रदेश में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि मध्य प्रदेश। नारी शक्ति बंधन अधिनियम के तहत लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए कितना प्रतिशत सीट आरक्षण दिया गया है? तो लोकसभा और राज्य विधानसभाओं में महिलाओं के लिए 33% सीट का आरक्षण किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 33%। एरिका राविन किस देश के लिए पहली मिस यूनिवर्स की कंटेस्टेंट चुनी गई हैं? तो यह जो है वो पाकिस्तान की। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि पाकिस्तान। नेक्स्ट है कि किस राज्य की पायल छाबड़ा देश की पहली महिला पैरा कमांडो बनी है? तो पायल छाबड़ा जो है वो किस राज्य से बिलोंग करती हैं? हरियाणा से बिलोंग करती हैं। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि हरियाणा से। हाल ही में किस राज्य में स्कूल ऑफ एमिनेंस की शुरुआत की गई है? तो स्कूल ऑफ एमिनेंस की शुरुआत जो है वो पंजाब सरकार के द्वारा किया गया है। और स्कूल ऑफ एमिनेंस परियोजना का जो उद्देश्य है वो सरकारी स्कूलों में शिक्षा का कायाकल्प बदलना और विद्यार्थियों का समग्र विकास जो है वो सुनिश्चित करना है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि पंजाब सरकार के द्वारा। भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव कहाँ आयोजित हुआ है? तो भारत का पहला लाइट हाउस उत्सव जो है वो गोवा में आयोजित हुआ है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि गोवा में। भारत की पहली सोलर सिटी कौन बन गई है? तो भारत का जो पहला सोलर सिटी है वो बना है सांची, जो कि कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि सांची। इंटरनेशनल एमी अवार्ड पाने वाली पहली भारतीय महिला कौन बनी है? तो इंटरनेशनल एमी अवार्ड पाने वाली जो पहली भारतीय महिला है उनका नाम है एकता कपूर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि एकता कपूर। काजी फैज ईसा किस देश की उनतीसवीं मुख्य न्यायाधीश बनी है? तो यह पाकिस्तान की बनी है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि पाकिस्तान की।
नेक्स्ट है कि किस भारतीय एयरलाइंस ने प्रोजेक्ट अभिनंदन की शुरुआत किया है? तो प्रोजेक्ट अभिनंदन जो है वो किसके द्वारा शुरू किया गया है? एयर इंडिया के द्वारा शुरू किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number B Air India. और यह जो प्रोजेक्ट अभिनंदन है इसका उद्देश्य यात्रियों को व्यक्तिगत और परेशानी मुक्त अनुभव प्रदान करना है। नेक्स्ट है कि किस देश ने आधिकारिक तौर पर रूस के वैगनर ग्रुप को आतंकवादी संगठन घोषित किया है? तो किस देश ने किया है? ब्रिटेन के द्वारा कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ब्रिटेन के द्वारा। किस रोग से पीड़ित मरीजों के लिए प्रतिवर्ष 22 सितंबर को दुनिया भर में विश्व गुलाब गुलाब दिवस जो है वो मनाया जाता है? तो विश्व गुलाब दिवस कब मनाया जाता है? 22 सितंबर को मनाया जाता है। और किस रोग से पीड़ित मरीजों के लिए मनाया जाता है? तो कैंसर से पीड़ित मरीजों के लिए मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि कैंसर। आप लोग एक डेट और याद रखिएगा, वो डेट है चार फरवरी। चार फरवरी को क्या मनाया जाता है? चार फरवरी को विश्व कैंसर दिवस जो है वो मनाया जाता है। 21 सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए विश्व अल्जाइमर दिवस की थीम क्या रखी गई थी? तो विश्व अल्जाइमर दिवस का मनाया जाता है 21 सितंबर को मनाया जाता है। और 2023 का जो थीम था वो था never too early never too late, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो आपका सही आंसर है। नेक्स्ट है कि किस महिला क्रिकेटर को अगस्त 2023 के लिए ICC player of the month का सम्मान मिला है? तो ICC player of the month के लिए अगर महिला कैटेगरी में बात कीजिएगा तो अर्लिन केली जो कि आयरलैंड की हैं उनको दिया गया है। और अगर पुरुषों में बात कीजिएगा तो किनको दिया गया है? बाबर आजम उनका नाम है और कहाँ से बिलोंग करते हैं? पाकिस्तान से बिलोंग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 23, कह रहा है कि किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में स्थित उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर जो है वो शहीद कैप्टन तुषार महाजन रेलवे स्टेशन रखा गया है। तो उधमपुर रेलवे स्टेशन का नाम जो बदल दिया गया है, उधमपुर रेलवे स्टेशन कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि जम्मू कश्मीर। और भी बहुत सारे रेलवे स्टेशन हैं जिनका हाल ही में नाम बदला गया है, जैसे कि चर्चगेट रेलवे स्टेशन का अब नया नाम हो जाएगा C D Deshmukh railway station. Kevadia railway station जो कि गुजरात में स्थित है उसका नाम बदलकर कर दिया गया है Ekta Nagar railway station. Habibganj railway station जो कि मध्य प्रदेश में स्थित है उसका नाम बदलकर कर दिया गया है Rani Kamlapati railway station. Jhansi railway station जो कि उत्तर प्रदेश में स्थित है उसका नाम बदलकर कर दिया गया है वीरांगना लक्ष्मीबाई रेलवे स्टेशन।
नेक्स्ट है कि किस राज्य में स्थित होयसाला मंदिर यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भारत का बयालीसवां स्थल बन गया है। देखिए भारत का इकतालीसवां स्थल आप लोगों को याद रखना है, वो कौन बना है? शांति निकेतन बना है। और यहाँ बयालीसवां स्थल कौन बना है? तो हो होयसाला मंदिर बना है। और ये कहाँ स्थित है? यह स्थित है कर्नाटक में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी कि कर्नाटक में। यूनेस्को की अगर बात कीजिएगा तो यूनेस्को का फुल फॉर्म होता है United Nations Educational Scientific and Cultural Organisation, जिसकी स्थापना जो है वो 1945 में की गई थी। और हेडक्वार्टर जो इसका है स्थित वो कहाँ स्थित है? पेरिस, फ्रांस में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर है 25 कि भारत के पुराना जो संसद भवन है उसका नाम बदलकर क्या रख दिया गया है? तो आप लोगों को पता ही होगा कि भारत में अब नए संसद भवन की शुरुआत हो गई है, बन गई है। तो पुराने संसद भवन का जो नाम है वो संविधान सदन रख दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि संविधान सदन। किस भारतीय स्थल को हाल ही में यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट की सूची में शामिल किया गया है? तो किसको किया गया है? शांति निकेतन को किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी, शांति निकेतन, जो कि पश्चिम बंगाल के बीरभूम जिले में स्थित है और यह जो है वो इकतालीसवां विश्व धरोहर स्थल के रूप में शामिल हुआ है। 17 सितंबर 2023 से केंद्र सरकार ने कारीगरों, शिल्पकारों और मजदूरों को ऋण देने के लिए किस योजना की शुरुआत की है? 17 सितंबर को हम लोग क्या मनाते हैं? विश्वकर्मा पूजा मनाते हैं। तो उसी दिन शुरुआत की गई थी पीएम विश्वकर्मा योजना की। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। और यह जो पीएम विश्वकर्मा योजना है, यह योजना लोहार, सुनार, कुम, कुम्हार, बढ़ईगिरी, मूर्तिकला, ये ऐसे जो विभिन्न व्यवसायों में लगे जो पारंपरिक कारीगर हैं या शिल्पकार हैं, उनके उत्थान के लिए यह योजना जो है वो बनाई गई है। पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो पुरुष एशिया कप 2023 का खिताब जो है वो भारत जीता है और किसको हराकर? तो श्रीलंका को हराकर यह खिताब अपने नाम किया है। नेक्स्ट है कि 15 सितंबर 2023 को दुनिया भर में मनाए गए अंतर्राष्ट्रीय लोकतंत्र दिवस की थीम क्या रखी गई है? तो इसकी थीम क्या थी? एम्पावरिंग द नेक्स्ट जनरेशन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि वनडे एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन है? तो वनडे एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज हैं रविंद्र जडेजा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि रविंद्र जडेजा। यूएस ओपन 2023 में महिला एकल का खिताब किसने जीता है? तो यूएस ओपन जो 2023 है इसमें महिला एकल का खिताब जो है वो कोको गॉफ, ये कहाँ की हैं? अमेरिका की हैं, इनके द्वारा यह खिताब जो है वो जीता गया है। अच्छा, अगर आपसे पूछ दे कि पुरुष एकल का खिताब किसके द्वारा जीता है गया है, तो वो सर्बिया के हैं और जिनका नाम है क्या? नोवाक जोकोविक, इनके द्वारा पुरुष एकल का खिताब जो है वो यूएस ओपन 2023 में जीता गया है।
नेक्स्ट है कि कितने वैज्ञानिकों को वर्ष 2022 का शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार दिया गया है? तो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार जो है वो 12 वैज्ञानिकों को दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 12। नेक्स्ट है कि यूएस ओपन 2023 में पुरुष एकल का खिताब किसने जीता है? अभी हम लोगों ने देखा था कि महिला एकल का खिताब जो है वो कोको गॉफ अमेरिका की जो है, और यूएसए और पुरुष एकल का खिताब जो है वो नोवाक जोकोविक जो कि सर्बिया के हैं उनको द्वारा जीता गया है। और किसको हराकर? तो ये डेनियल मेदवेदेव जो हैं उनको हराकर यह नोवाक जोकोविक के द्वारा यह खिताब जो है वो जीता गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि किस शहर में भारत का पहला भूमिगत बिजली ट्रांसफार्मर स्टेशन जो है वो स्थापित किया गया है? तो किस शहर में किया गया है? बेंगलुरु में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि बेंगलुरु में। नेक्स्ट है कि किस वर्ष 2023 के किसे वर्ष 2023 के doctor BG Patel memorial award से सम्मानित किया गया है? Doctor BG Patel memorial award से सम्मानित किया गया है सत्यजीत मजूमदार को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है option number B Satyajit Majumdar. और इनको यह अवार्ड जो है वो उद्यमिता को बढ़ावा देने और मजबूत करने के लिए उनके काम के लिए अवार्ड जो है वो दिया गया है। किस सुंदरी ने मिस इंटरनेशनल इंडिया 2023 का खिताब जीता है? तो उनका नाम है प्रवीणा अंजना। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि किस फुटबॉल टीम ने डूरंड कप 2023 का खिताब जीता है? तो एक क्वेश्चन बड़ा जीके का फेमस है कि डूरंड कप का संबंध किससे है? तो डूरंड कप का संबंध किससे है? फुटबॉल से है। और किस टीम के द्वारा जीता गया है? मोहन बगान एसजी के द्वारा जीता गया है, जो कि ईस्ट बंगाल को हराकर यह खिताब जीता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। 2 सितंबर 2023 को भारत का पहला अब तक का तेईसवां सौर मिशन सफलतापूर्वक लॉन्च हुआ, जिसका नाम क्या है? तो उसका नाम है आदित्य एल वन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि आदित्य एल वन। वर्ष 2023 के रमन मैग्सेसे अवार्ड से सम्मानित चार संयुक्त विजेताओं में कौन भारतीय व्यक्ति शामिल हैं? तो उनका नाम है डॉक्टर रवि कन्नन आयर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला चेयरपर्सन कौन बनी है? तो रेलवे बोर्ड की प्रथम महिला चेयरपर्सन बनी है जया वर्मा सिन्हा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी यानी कि जया वर्मा सिन्हा। नेक्स्ट है कि पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी कौन बनी है? तो पाकिस्तान में भारत की पहली महिला आईएफएस अधिकारी बनी है गीतिका श्रीवास्तव। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि Geetika Srivastava. Miss Earth India 2023 का खिताब किस सुंदरी ने जीता है? तो उनका आ, क्या नाम है? उनका नाम है प्रियन सेन। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी।
नेक्स्ट है कि किस देश ने दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार लॉन्च की है? तो दुनिया की पहली एथेनॉल से चलने वाली कार जो है वो भारत के द्वारा ही लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी यानी कि भारत। वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो वर्ल्ड एथलेटिक्स चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले जो खिलाड़ी बने हैं वो हैं नीरज चोपड़ा, जिनका संबंध जो है वो भाला फेंक यानी कि जैवलिन थ्रो से है। जिस स्थान पर चंद्रयान थ्री का मून लैंडर उतरा था वह स्थान अब क्या कहलाएगा? तो हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के अकॉर्डिंग जहां पे चंद्रयान थ्री का मून लैंडर उतरा था उसका नाम जो है वो अब शिव शक्ति रख दिया गया है। तो वो शिव शक्ति के स्थान से वह जाना जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी कि शिव शक्ति। चंद्रमा के जिस स्थान पर चंद्रयान टू ने अपने पद चिन्ह छोड़े हैं वह पॉइंट अब क्या कहलाएगा? तो वह पॉइंट जो है वो तिरंगा पॉइंट कहलाएगा और जहां लैंडर उतरा है वो क्या कहलाएगा? शिव शक्ति कहलाएगा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि तिरंगा पॉइंट। पीएम मोदी ने किस तारीख को प्रतिवर्ष देश भर में राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस मनाने की घोषणा की है? तो राष्ट्रीय अंतरिक्ष दिवस जो है वो अब तेईस अगस्त को मनाया जाएगा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी यानी कि तेईस अगस्त को मनाया जाएगा। नेक्स्ट है कि सिक्सटी नाइन में राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का पुरस्कार जो है वो किसको मिला है? तो सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अगर पुरस्कार आपसे पूछे तो वो किनको मिला है? अल्लू अर्जुन को मिला है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Allu Arjun. और अगर सर्वश्रेष्ठ अभिनेत्री का पूछ दे तो आलिया भट्ट और कृति सेनन को मिला है। और सर्वश्रेष्ठ डायरेक्टर यानी निर्देशक का पूछ दे तो वो निखिल महाजन को मिला है। राष्ट्रीय स्वच्छ वायु सर्वेक्षण 2023 में 10 लाख से अधिक आबादी वाले शहरों में पहला स्थान किस शहर को मिला है? तो पहला स्थान इंदौर को मिला है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि इंदौर को। नेक्स्ट है कि ब्रिक्स समूह के नए सदस्य देशों के रूप में कितने देशों को चुना गया है? तो ब्रिक्स समूह के नए सदस्य देश के रूप में टोटल छह देशों को चुना गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है ऑप्शन नंबर सी यानी कि छः। और वो छः देश के नाम भी आपको याद रखने हैं। वो छः देश के नाम है मिस्र, सऊदी अरब, यूएई, इथोपिया, अर्जेंटीना और ईरान। नेक्स्ट है कि किस राज्य में भारत का पहला एआई आधारित स्कूल खोला गया है? एआई यानी कि होता है आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित पहला स्कूल जो है वो भारत का केरल में खोला गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि केरल में। विश्व रेसलिंग चैंपियनशिप 2023 में भारत की किस रेसलर ने कांस्य पदक जीता है? तो उनका नाम है अंतिम पंघाल। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी।
नेक्स्ट है कि पीएम किसान एआई चैटबॉट किसान ई मित्र को किसने लॉन्च किया है? तो यह जो हमारे कृषि और किसान कल्याण मंत्री हैं जिनका नाम है कैलाश चौधरी, उनके द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि कैलाश चौधरी। भारतीय मूल की किस लेखिका के उपन्यास वेस्टर्न लेन को बुकर पुरस्कार 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है? तो वेस्टर्न लेन को बुकर पुरस्कार 2023 के लिए शॉर्टलिस्ट किया गया है। ये भारतीय मूल की कौन लेखिका हैं? उनका नाम है चेतना मारू। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि भारतीय क्रिकेट कंट्रोल बोर्ड ने किसे घरेलू और अंतर्राष्ट्रीय सीजन के लिए ऑफिशियल पार्टनर चुना है? तो यह किसको चुना है? एसबीआई लाइफ को। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि एसबीआई लाइफ को। नेक्स्ट है कि अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस प्रतिवर्ष कब मनाया जाता है? तो अंतर्राष्ट्रीय शांति दिवस जो है वो प्रतिवर्ष 21 सितंबर को मनाया जाता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 21 सितंबर। राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को कितने कैटेगरी में दिए जाने की घोषणा हुई है? तो राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार को टोटल चार कैटेगरियों में दिया जाएगा। वो चार कैटेगरी कौन कौन है? विज्ञान रत्न, विज्ञान श्री, विज्ञान युवा शांति स्वरूप भटनागर और विज्ञान टीम। मैं फिर से रिकॉल कर रहा हूँ, वो है विज्ञान रत्न, विज्ञान श्री, विज्ञान युवा शांति स्वरूप भटनागर और विज्ञान टीम। यही वो चार कैटेगरी है जिसमें राष्ट्रीय विज्ञान पुरस्कार जो है वो दिए जाने की घोषणा की गई है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि भारत सरकार हाल ही में किस देश के नागरिकों के लिए वीजा सर्विस को सस्पेंड कर दिया है? तो यह जो है वो कनाडा के नागरिकों के लिए वीजा सर्विस जो है वो सस्पेंड कर दिया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि कनाडा। नेक्स्ट है कि आईएसएसएफ, आईएसएसएफ का मतलब होता है इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन। विश्व कप में महिलाओं की 10 मीटर एयर राइफल स्पर्धा में किस खिलाड़ी ने स्वर्ण पदक जीता है? तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है एलाबेनिल बलारिवॉन। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि स्किल्स ऑन व्हील्स पहल किस मंत्रालय द्वारा शुरू किया गया है? तो स्किल ऑन व्हील पह, जो पहल है वो कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। और इसका जो उद्देश्य है वो ये है कि पाँच वर्षों की अवधि में साठ हजार ग्रामीण युवाओं को सशक्त और कुशल बनाना है। नेक्स्ट है कि भारत की जी ट्वेंटी अध्यक्षता पर पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण किसके द्वारा किया गया है? तो पीपुल्स जी ट्वेंटी नामक ई पुस्तक का अनावरण जो है वो अपूर्व चंद्रा के द्वारा किया गया है, जो कि एक आई ए एस हैं और सूचना और प्रसारण मंत्रालय के सचिव के रूप में कार्यरत हैं।
नेक्स्ट है कि Yashobhoomi India International Convention and Expo Centre का उद्घाटन किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में किया गया है? तो Yashobhoomi India International Convention Centre का उद्घाटन जो है वो दिल्ली में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि दिल्ली में। नेक्स्ट है कि नमो ग्यारह सूत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत जो है वो किस राज्य में की गई है? तो नमो ग्यारह सूत्रीय कार्यक्रम की शुरुआत जो है वो महाराष्ट्र में किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी महाराष्ट्र में। महाराष्ट्र एक योजना भी याद रखिएगा, जुहला योजना, ये भी जो है वो महाराष्ट्र सरकार के द्वारा ही शुरू की गई योजना है। नेक्स्ट है कि मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना की शुरुआत किस राज्य में की गई है? तो मुख्यमंत्री लाडली बहना आवास योजना यह मध्य प्रदेश सरकार की योजना है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C Madhya Pradesh. Madhya Pradesh की कुछ अन्य योजनाएं भी याद रखिएगा, जैसे कि लाडली लक्ष्मी योजना, मुख्यमंत्री सीखो कमाओ योजना, मुख्यमंत्री बाल आशीर्वाद योजना, यह सब योजना जो है वो मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा चलाई जा रही योजना है। एशिया कप में सर्वाधिक विकेट लेने वाले भारतीय गेंदबाज कौन बने हैं? तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है रविंद्र जडेजा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि पांचवी राष्ट्रीय व्हीलचेयर रग्बी चैंपियनशिप 2023 का खिताब किसने जीता है? तो यह महाराष्ट्र ने जीता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि महाराष्ट्र के द्वारा। नेक्स्ट है इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? तो इंडोनेशिया मास्टर्स 2023 में पुरुष एकल खिताब जो है वो किरण जॉर्ज के द्वारा जीता गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि किरण जॉर्ज। वर्ष 2022 के शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए कितने वैज्ञानिकों को चुना गया है? तो शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार के लिए टोटल 12 वैज्ञानिकों का चयन किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि 12 वैज्ञानिकों का। नई दिल्ली जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान किस संघ को जी ट्वेंटी का अस्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया है? तो यह अफ्रीकन यूनियन को अस्थायी सदस्य के रूप में शामिल किया गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। नेक्स्ट है कि जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन के दौरान भारत ने वर्ष 2024 में होने वाली जी ट्वेंटी की अध्यक्षता किस देश को सौंपी है? तो भारत जो है वो 2024 में होने वाली जी ट्वेंटी की अध्यक्षता जो है वो ब्राजील को सौंपा है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि ब्राजील को। किस राज्य में मोबाइल ऐप सरपंच संवाद का अनावरण किया गया है? तो सरपंच संवाद का अनावरण जो है वो किस राज्य में किया गया है? असम राज्य में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि असम।
हाल ही में किस भारतीय राज्य ने सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दी है? तो सेवा क्षेत्र के लिए नई नीति को मंजूरी दिया है किस भारतीय राज्य ने? उत्तराखंड ने। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि उत्तराखंड। नेक्स्ट है कि कौन सी विमान निर्माता कंपनी भारतीय वायुसेना को सी टू नाइन्टी फाइव परिवहन विमानों की डिलीवरी शुरू कर दी है? तो यह कौन सी कंपनी कर रही है? एयरबस। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि Airbus. G twenty sustainable financing finance working group की बैठक कहाँ आयोजित की गई? तो G twenty sustainable finance working group की बैठक जो है वो वाराणसी में आयोजित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए यानी कि Varanasi. One day international cricket में सबसे तेज डेढ़ सौ विकेट लेने वाले भारतीय स्पिनर कौन बन गए हैं? तो उनका नाम है कुलदीप यादव। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि Kuldeep Yadav. One day international cricket में किस खिलाड़ी ने सबसे तेज तेरह हजार रन पूरे किए हैं? तो सबसे तेज तेरह हजार रन पूरे जो है वो विराट कोहली के द्वारा किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी कि Virat Kohli. NTPC green energy limited ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए किसके साथ समझौता किया है? तो एनटीपीसी ग्रीन एनर्जी लिमिटेड ने ग्रीन हाइड्रोजन प्रोजेक्ट के लिए नायरा एनर्जी के साथ समझौता किया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए। नई दिल्ली में one week one lab programme को किसने लॉन्च किया है? तो one week one pro one lab programme को डॉक्टर जितेंद्र सिंह के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C. Indonesia Masters 2023 में पुरुष एकल खिताब किस खिलाड़ी ने जीता है? तो उनका नाम है किरण जॉर्ज। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है कि SAFF under sixteen championship S A double F, इसका फुल फॉर्म होता है South Asian football federation. Under sixteen championship 2023 का खिताब जो है वो किस टीम ने जीता है? तो भारत ने जीता है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि भारत ने। वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में किसने कांस्य पदक जीता है? तो वर्ल्ड बैडमिंटन चैंपियनशिप 2023 में एच एस प्रणय के द्वारा कांस्य पदक जीता गया है। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है कि एशियाई तटरक्षक एजेंसियों के प्रमुखों की बैठक कहाँ आयोजित हुई है? तो यह हुई है इस्तांबुल में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि इस्तांबुल में। स्ट्रीट चाइल्ड क्रिकेट विश्व कप का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो यह किया जाएगा चेन्नई में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी यानी कि चेन्नई में। नेक्स्ट है कि एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 की मेजबानी कौन सा देश कर रहा है? तो एक्सरसाइज ब्राइट स्टार 23 की मेजबानी जो है वो मिस्र के द्वारा किया जा रहा है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी यानी एक्सरसाइज ब्राइट स्टार जो 2023 है उसकी मेजबानी कौन कर रहा है? मिस्र कर रहा है।
फिर है कि बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन कहाँ किया गया है? तो बीसवें आसियान भारत शिखर सम्मेलन का आयोजन जो है वो जाकर्ता में किया गया है, इंडोनेशिया में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number D. G twenty शिखर सम्मेलन 2023 का थीम क्या है? तो जी ट्वेंटी शिखर सम्मेलन 2023 का थीम है one earth one family one future. One earth one family one future. तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर ए। भारत की पहली सोलर सिटी कौन सी है? तो भारत की पहली सोलर सिटी सांची है, जो कि कहाँ स्थित है? मध्य प्रदेश में स्थित है। उन्नीसवें एशियाई खेलों के लिए भारतीय दल के ऑफिशियल स्पॉन्सर के रूप में किसे नामित किया गया है? तो यह किया गया है अमूल को। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि अमूल को। भारत की अध्यक्षता में आयोजित जी ट्वेंटी समिट में कितने देशों को गेस्ट कंट्री के रूप में आमंत्रित किया गया है? तो भारत की अध्यक्षता में जो जी ट्वेंटी समिट हुआ था उसमें गेस्ट कंट्री के रूप में कितने कंट्री को आमंत्रित किया गया था? नौ देशों को आमंत्रित किया गया था। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि नाइन। भारत के पहले यूपीआई एटीएम को किसके द्वारा लॉन्च किया गया? तो भारत के पहले यूपीआई एटीएम को बजाज फाइनेंस के द्वारा लॉन्च किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number C, Bajaj finance. शिक्षक दिवस के अवसर पर कितने शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो शिक्षक दिवस के अवसर पर टोटल पचहत्तर शिक्षकों को राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी। भारत के पहले एआई संचालित एंटी ड्रोन सिस्टम का नाम क्या रखा गया है? तो उसका नाम जो है वो इंद्रजाल रखा गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि इंद्रजाल। चंद्रयान थ्री के काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली साइंटिस्ट कौन थी जिनका हाल ही में निधन हो गया है? तो चंद्रयान थ्री के काउंटडाउन को आवाज़ देने वाली जो साइंटिस्ट थी उनका नाम था एन बालरम थी। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर 94 कि पुरुष हॉकी फाइव एशिया कप का खिताब किस टीम ने जीता है? तो भारत जीता है पाकिस्तान को हराकर। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि भारत। नेक्स्ट है कि ज्यूरिख डायमंड लीग चैंपियनशिप 2023 में नीरज चोपड़ा ने कौन सा मेडल जीता है? तो नीरज चोपड़ा के द्वारा रजत पदक जीता गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी। किस राज्य ने महिलाओं के लिए गृह लक्ष्मी योजना शुरू की है? तो गृह लक्ष्मी योजना जो है वो कर्नाटक सरकार के द्वारा शुरू किया गया है, जिसमें प्रति माह दो हजार रुपये की सहायता प्रदान की जाएगी। युद्धपोत महेंद्रगिरी को किस शिप बिल्डर्स लिमिटेड ने तैयार किया है? तो उसको Mazagon dock ship builders limited के द्वारा तैयार किया गया है। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर सी। किस देश में joint military exercise bright star 2023 का आयोजन किया जाएगा? तो यह किया जाएगा मिस्र में। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर डी।
आगे है कि वर्ल्ड एथलीट्स चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीतने वाले पहले भारतीय कौन बने हैं? तो उनका नाम कौन क्या है? उनका नाम है नीरज चोपड़ा। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर ए यानी कि नीरज चोपड़ा। नेक्स्ट है कि काजीरंगा नेशनल पार्क की पहली महिला फील्ड डायरेक्टर के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? तो उनका नाम क्या है? उनका नाम है डॉक्टर सोनाली घोष। तो इस क्वेश्चन का सही आंसर होगा वो होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि डॉक्टर सोनाली घोष। आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ और मैं आप लोगों को बता दूं, इसका 100 MCQ जो हर मंथ नया ऐड होता है वो तो आज हम लोगों ने देख लिया है इस वीडियो में। इसके अलावा जो इसका मंथली करंट अफेयर का सीरीज जो होता है, जो वन लाइनर होता है, जिसमें कि हम लोग सितंबर 2023 के सारे वन लाइनर को एक एक कर कर देखते हैं, उसका वीडियो भी जो है वो ऑलरेडी अपलोडेड है। अगर आप नहीं देखे हैं तो जाकर प्लेलिस्ट से देख सकते हैं। और इसका Pdf भी जो है वो टेलीग्राम पे अवेलेबल है, तो आप जाकर वहां से डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम के लिए आप वीडियो के दिए गए डिस्क्रिप्शन लिंक से जाकर टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, या फिर टेलीग्राम में आप जाकर सर्च कर लीजिएगा अब पढ़ेगा इंडिया, वहाँ जो ग्रुप आएगा उसको ज्वाइन कर लीजिएगा। तो यह था हमारा आज का वीडियो। आज का वीडियो आप लोगों को कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। साथ ही साथ इस वीडियो से कुछ सीखने के लिए मिला तो एक लाइक ज़रूर कर दीजिए। वीडियो पसंद आ रहा है तो अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। अभी तक आप इस चैनल पर नए हैं या चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन दबा लीजिए ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन जो है वो आपको मिलते रहें। Thanks for watching.